नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube चैनल हिन्दी पौराणिक कथायें में। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। मित्रों, सोते समय तकिए के नीचे जरूर रखें ये पांच चीजें, खुलेंगे बंद किस्मत के ताले। कहा जाता है कि सोते समय व्यक्ति का शरीर कई मानसिक और शारीरिक स्थितियों से गुजरता है। इन्हीं स्थितियों की वजह से ही अगले दिन की अच्छी व बुरी शुरुआत होती है। ऐसे में अगर आप सोते समय वास्तु का ध्यान रखेंगे तो नींद अच्छी आएगी, साथ ही नया दिन भी आपके लिए शुभ साबित होगा। वास्तुशास्त्र के अनुसार सोते समय तकिए के नीचे कुछ चीजें रखकर सोने से आपकी किस्मत बदल सकती है। आइए जानते हैं इसके बारे में विस्तार से, लेकिन उसके पहले आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर ले। वास्तु टिप्स के अनुसार मोर पंख को साथ रखना बेहद ही शुभ माना जाता है। इससे व्यक्ति को आर्थिक लाभ मिलते हैं और कभी धन की कमी नहीं होती। वास्तु के अनुसार अगर आप सोते समय अपने तकिए के नीचे मोर पंख रखते हैं तो आपके जीवन में आ रही सभी आर्थिक समस्याएं दूर होने लगती हैं और आपका भाग्य बदलने लगेगा। तुलसी के पत्ते। हिंदू धर्म में तुलसी को बेहद ही पवित्र माना गया है और इसका उपयोग पूजा के साथ ही औषधीय रूप में भी किया जाता है। वास्तु के अनुसार यदि सोते वक्त तुलसी के पत्ते तकिए के नीचे रखे जाएं तो जीवन में सकारात्मकता आती है और नकारात्मकता दूर होती है। ध्यान रखें, सुबह उठते ही तकिए के नीचे रखे तुलसी को पत्तों का सेवन कर लेना चाहिए। इससे धन में भी वृद्धि होगी। लहसुन की कली। अगर आप लाभ लाभ चाहते हैं तो सोते समय अपने तकिए के नीचे लहसुन की एक कली जरूर रखें। वास्तु के अनुसार ऐसा करने से आपके हाथ में पैसा आने लगेगा और धन की वृद्धि होगी। यह उपाय आपकी किस्मत बदल देगा और जीवन से नकारात्मकता को पूरी तरह दूर होगी। एक रुपए का सिक्का। सोते समय अपने तकिए के नीचे एक रुपए का सिक्का रखने से भी धनधान्य की वृद्धि होगी। वास्तु के अनुसार इस सिक्के को सुबह उठकर किसी गरीब को दे दें। ऐसा करने से जीवन में आ रही धन संबंधी समस्याएं दूर होती हैं।
हल्दी की एक गांठ। हिंदू धर्म में हल्दी को शुभ माना गया है और Jyotish Shastra में इसे बृहस्पति ग्रह का कारक मानी जाती है। अगर आप सोते समय अपने तकिए के नीचे हल्दी की एक गांठ रखकर सोते हैं तो आपके मान सम्मान की वृद्धि होगी। यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में बृहस्पति कमजोर है, उसे सोते समय तकिए के नीचे पीले रंग के कपड़े में हल्दी की गांठ रखनी चाहिए। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो कृपया लाइक और कमेंट करें। जानकारी अच्छी लगे तो शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।